स्कार साथियों स्री विजा आर्ट अकेडमी की टीजिटी और पीजिटी की क्लास में आपका हर दिख्वादत हैं दोस्तों हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटी का बटन जरूर दबाएं साथियों यह हमारा वान्बर इस नंबर के टो आप हमसे जोड़ सकते हैं वहाँ पर टेस्ट होते हैं गिश्च संडே को होता है और उसका मंडै को अन् टेस्ट पीपर का डिस्केशन कराए जाता है बहुत सारे लोग जोडते हैं आप भी जुड़िये अच्छा लगेगा मुझे भी अच्छा लगेगा और आपको भी कहीं न कहीं उसका लाग मिलेगा ताक्यों आज में लेकर क्या ही हूँ जो आज मैंने टेस्ट पेपर लिया था उसका ये पेपर है इसी को साल कराने जा रही हूँ तो आप हमारे साथ बने रहे हैं हमारी वीडियो के साथ बने रहे हैं आएए देखते हैं देखिए पहला प्रस्ट जो है जूकर तथा जहांकर सर्पिता की खोज 1922 इस्वी में किस ने किया था जूकर तथा जहांकर सर्पिता थी इसकी खोज जो है 1922 इस्वी में स्री एंजी मजुमदार ने कि थी तो ये आपका उत्तर सही हो जाएगा जिन बच्चों ने अपना टेस्क दिया है अगला हमारा प्रश्ण है अमर्नात नामक अस्थान पर नर्मदा नदी के उद्गम में कौन सी गुफा इस्थित है ए बाग की गुफा बी सित्तन वासल सी जोगी मारा की गुफा डी सबी तो अमर्नात नामक अस्थान पर नर्मदा नदी के उद्गम में जो है जो गुफा बुपा है वह जोगी मारा की गुफा है यह 300 इसा पूर्व की गुफा है इसमें हमारे इस्या की कहा जाता है इस्या की सबसे प्राचिम नाटे साला यहीं पर बनी है और सीता लंगडा के नाम से जाना जाता है अगला प्रिशन देखिए रामड की चित्रसाला का वड़न किस मिलता है महाभारत भी रामायड स्रीनाट सास्तक्न अस्टइव मुली या योगी मारा गुफा का प्रमाड क्या है यानि मारा गुफा की जो लंबाई च्वडाई मुचाई है उसके बाप से पूछ रहा है दस गूडे छय गूडे6 6 बी गुड़े 10 C 6 गुड़े 6 गुड़े 11 D 10 गुड़े 6 गुड़े 4 तो इसमें आप देखें जो जोगी मारा की गुफा है उसका जो सही माप है वो 10 गुड़े 6 गुड़े 6 होगा अगला प्रस्ण देखें किस गुफा के चित्रों में बौनी आकरतियां साची एवं भरहुत से मिलती जुलती हैं अगला प्रस्ण देखें सत्यवान के संबंध में बताया गया है कि वह मिट्टी के घोड़े बनाता था ये जो कथा है वो किस ग्रंथ में मिलती है आपने सावित्रियो सत्यवान की कहानी पड़ी होगी तो इसमें जो है ये जो मिट्टी के घोड़े बनाता था इस प्रसंग का जो वर्ड़न है वो महाभारत में किया गया है अगला प्रसंद देखिए मेधनी कोश नामक ग्रंथ में चित्रकार को क्या कहा गया है ए वर्तिका बी वर्डात दी योगी तो मेधनी कोश नामक ग्रंथ में चित्रकार को कहा गया है वर्डात अग्ला प्रस्ण देखे भहरत मुणी ने नाट शास्तर में किन-किन प्राथमिक रंगों को बताया है A. लाल पीला हरा, 80C. लाल हरा नेला, D. देखे दोस्तों यह बहुत अच्छा प्रस्ण है, बहुत इंपॉर्टेन्ट प्रस्न है आप लोगों के लिए कि भारत मुनी ने नाट सास्र में किन किन प्राच्मिक रंगों को बताया है तो वो हो जाता है आपका लाल पीला और श्याम रंगों का बढ़न हिया गया है अगला प्रश्न देखिए काली दास द्वारा रचित मेग दूत रगवंश का रचना काल क्या है यानि काली दास ने जो मेग दूत और रगवंश का रचना की थी उसका समय क्या है दिती शताब्दी ब परथम शताब्दी दोनों द कोई नहीं तो यह आपका हो जाएगा परथम शताब्दी अगला प्रसंद देखिए चेत्र सूत्र का सर परथम अनुवाद अंग्रेजीम में किस ने किया था मैत्रय बुद्ध अर्था भवश्य में अवतरित होने वाले बुद्ध को क्या कहा जाता है तो यह जो भवश्य में अवतरित होने वाले बुद्ध यानि मैत्रय बुद्ध को कहा जाता है अगला प्रसंद देखिए ट्रवेल्स इन इंडिया नामक पुस्तक के लेखा कौन है युवांग च्वांग बी जेम्स फार्ग्योशन शीफायान दी मेजर राबर्ट गिल त है युवांग च्वांग अगला प्रसंद देखिए चीनी बौध यात्री युवांग च्वांग ने अपनी किस पुस्तक में अजंता गुफा के चित्रों की भूरी भूरी प्रशंसा की है ए राउग टेमपल्स आफ अजंता बी पेंटिंग ऑफ अजंता केश सी ट्रवेल इंडिया डी कोई नहीं अभी इसके पहले वाले प्रसंद में आपने पूछा कि ट्रवेल इंडिया जो पुस्तक ती उसे युवांग च्वांग ने लिखा है तो इसी पुस्तक में उन्होंने अजंता के चित्रों की भूरी भूरी प्रशंसा की है अग्या प्रसंद देख जात्तक से संबंदित चित्र हैं अजंता में जहां जहां जातक लगा है उसके मैक्सिमम यानि ज्यादा तर जो चित्र है वो गुफा संख्या सत्रम में बने हुए अज्या प्रसंद देखिए त्री राय कृष्ण दास ने अजंता के चित्रों में किस चित्र को राजकुल की महिला महा प्रजापती देवी यानि भगवान बुद्ध की वीमाता माना है दो बाएं अंगूठे वाली रमडी वीमाया देवी का स्वापन सी सर्वनास जी सभी तो इसमें ये जो दो बाएं अंगुठे वाली रमडी है इसको राय किसंदास ने भगवान बुद्ध की वी माता यानि भगवान बुद्ध की जो मा थी वो बच्पन में ही उनकी मृत्जी हो गई थी उनका जो पालन पोशड किया था वो उनकी मौसी थी परजापती गौत्म उन्होंने उनका पालन पोशड किया था इसलिए उनको वी माता कहा जाता है तो ये जो इस्त्री है दो बायं उठे वाली रमडी इसको कहा जाता है कि ये भगवान बुद्ध की वी माता है अगला प्रसंदेखे अजनता के किस गुफा में भीक्षू नामक्चित रंकित है a गुफा संक्या एक, b गुफा संक्या दो, c गुफा संक्या छो, d गुफा संक्या तेरह तो जो वीक्षू नामक्चित्र है वह गुफा संक्या 6 में मिला है बाग गुफा के चित्र जुलूस के चित्र पर का अक्षर किस रंग से लिखा है जो बाग गुफा का चित्र है जुलूस के चित्र पर का अक्षर किस रंग से लिखा है यह पूछ रहा है ए गेरू, भी हिरोंजी, सी खड़िया, डी काज़, तो ये लिखा गया है हिरोंजी रंगते, हिरोंजी से लिखा गया है, अगला पसंदेखे, किस गुफाओं की चट्टाने भुरभुरे बलवे पत्थर की हैं, ए अजन्ता, भी बाग, सी जोगी मारा, डी सभी, तो ये जो बाग की गुफाओं हैं, वो भुरे बलवे पत्थर के बनी है। अगला प्रसंदेखे, प्रसित कलाविद शिवरामूर्ति ने किस गुफाओं की प्रसंदा की है। होती थी वह बैलों के दौरा की जाती थी इसलिए धर्ती की जो स्मृति का सूचक है उसे बैल को माना जाता है समृध्धी का सूचक भी बैल ही माना जाता है अगला प्रस्थ देखें बादामी के किस गुफा में विष्णो की प्रत्मा मुख मंडब पर इस्थाती है गुफा संख्या 1, B, गुफा संख्या 4, C, गुफा संख्या 3, गुफा संख्या 5 तो बादामी जो गुफा है उसमें विष्णो की प्रत्मा मिली है वह गुफा संख्या 4 के मुख मंडब पर इस्थाती है अगला प्रस्थ देखें सन 1889 इस B में ए मुरे ने शिगिरिया गुफा के चित्रों की प्रतलिप्यां किस माध्यम में त्यार की थी इसको आप्शन देखते हैं ए जल रंग बी तैल रंग सी पेस्टल रंग में रंगिन छाया चित्र डी सभी तो वो तैयार के थी मिस्टर मुरे ने पेस्टल रंग में रंगिन छाया चित्र अगला पुसंद देखिए इवी हैवल ने किस गुफा के चित्रकारों के तुलना पास्चा ते चित्रकार वोत्ती चली से की है अगला पस्दी के बंगाल, बिहार, उडिशा, उत्तर्पदेश, नेपाल, आधिछेत्र में कौन सी कला पन्पी इपाल सैली, बिजैन सैली, इसी गुजराती सैली, डि मुगल सैली तो वहाँ पर जो कलाएं पन्पी थी वो पाल शैली थी अगला पस्दी देखिए स्वेतस लाव रोरिक के संग्रह में किस ग्रंथ की कुछ प्रतियां है अगला पस्दी देखिए गंधि व्यो ग्रंथ में कुल कितने चित्र हैं A. 125, B. 225, C. 116, D. 100 गंधि व्यो ग्रंथ में कुल 126 चित्र पाएं गया है अगला पस्द देखिए महावीर का वैरागी कल्प सूत्र के एक पत्र पर चित्र चित्र किस सैली का है A. पाल सैली, B. जैन सैली, C. विहार सैली, D. पठना सैली तो चुकि महावीर के बारे में है तो यह आपका हो जाएगा जैन सैली अगला पस्द देखिए वकायत बाबरी की एक प्रती भारत के किस संग्रहाले में संग्रहेत है A. नगमा, B. राश्टी संग्रहाले नहीं दिल्ली, C. जहांगे राट गैल्री, D. सभी वकायत बाबरी की जो एक प्रती है वो राश्टी संग्रहाले नहीं दिल्ली में संग्रहेत है अगला पस्द देखिए अखबर कालीन चित्रथ शाहनामा किस संग्रहाले में संग्रहेत है A. विक्टोरिया एंड अलबर्ट मूजियम, B. चस्टर बेट्टी लैबरेरी डबलिन, C. ब्रिटिस मूजियम लैबरेरी लंदन, D. लकनों संग्रहाले तो अखबर काल में जो शाहनामा चित्रित हुई थी वो है चस्टर बेट्टी लैबरेरी डबलिन, अगला पस्द लेखिए चहांगीर के सासनकाल में हरम की बेगमों का शवी तयार करने के लिए किन चित्रकारों को न्युक्त किया गया A. साइफा बानो, B. नादिरा बानो, C. रुकईम बानो, D. सभी तो ये जहांगीर के सासनकाल में ये तीनों जो चित्रकार, ये महिला चित्रकार हैं इसमें आप पसंद भी उप्तर हो जाएगा सभी अगला प्रस्न देखें, बैलगारी चित्र किस मुगल सासा के काल में अबुल हसन ने चित्रित किया था A. औरंग, J. B. जहांगीर, C. अकबर, D. जहांगीर, तथा शाह जहां बैलगाडी चित्र जहांगीर के काल में अबुल हसन ने चित्रित क्या था यह बहुत ही प्रस्यथी चित्रा है अगला प्रस्म देखे लौर चंदा के लेखा कौन है ए मुल्ला दाउद, बी विल्लः, सी कुतुबन, सी डी जैराज लौर चंदा के जो लेखा के वो मुल्ला काउल है अगला प्रस्म देखे उनियारा किस सेली का उपसली है ए मिवार सेली, बी मारवार सेली, सी हडावती सेली, दी धुंधार सेली तो उनियारा जो है वो धुंधार सेली की उपसली है ये शली आपके राजास्थानी सली से विलाउं करती है, अगला प्रस्थ देखे, सं 1655 में किस चित्रकार ने शूकर छेत्र महात्मे को चित्रित किया था, अगला प्रस्थ देखे, भ्रहमर गीत का संबंध कि सली से है, अगला प्रस्थ देखे, सबसे पहले ढोला मारू का चित्रक कि सली में हुआ, अगला प्रस्थ देखे, सबसे ज़्यादा ढोला मारू का चित्रक कहां पर हुआ, तो वो आपका जोदपुर में हुआ था, यानि मारवार सली में हुआ, लेकिन सबसे पहले अगर आपसे पूछता है कि सबसे पहले ढोला मारू का चित्रक कहां पर हुआ था, तो वो आपका मेर सली हो जाता है, अगला प्रस्ट देखें, देखें अगले ही प्रस्ट में है ये डोला मारू का चित्रड सरवादिक किस सैली में हुआ A. मेवाड सैली, B. जैपुर सैली, C. अलवर सैली, D. मारवाड सैली तो कभी आपको जोजपुर सैली लिख करके देगा, कभी मारवाड सैली लिख कर देगा, इसको आप अपने दिमार्प में इस कांचेप्ट को क्लियर रखेगा, यह आपका हो जाएगा मारवाड सैली या जोजपुर सैली अगला प्रस्ण देखे, मेवाण में ढोला मारू का चित्रण की सासक के सासनकाल में हुआ A. अगला प्रस्ण देखे, कटोच राजवन्स की सली से सम्बंदित है A. कांगडा सली, B. गुलेर सली, C. मंडी सली, D. जम्मू सली तो जो कटोच राजवन्स है वो कांगडा सली से कमदित है अगला प्रस्ण देखे, बाहु के राजा आनंद देव का चित्र किस सली में चित्री थै A. पुल्च सली, B. जम्मू सली, C. कस्मीर सली, D. किसंगर सली तो ये जो चित्र है ये जम्मू सली का चित्र है अगला प्रस्ण देखे, आनंद पुर, लगु चित्रों का उत्तम केंद्र माना जाता है, ये किस के द्वारा स्थापित है A. खड़क सिंग, B. दिलीप सिंग, C. शेर सिंग, D. तेज बहादूर तो जो आनंद पुर है वो तेज बहादूर के द्वारा स्थापित है अगला प्रस्ण देखे, मा बेटा सिरीज किस चित्रकार का है, A. केसीयस पढ़कर, B. यामनी रह, C. तयर मेता, D. सभी तो मा बेटा जो सिरीज है यानि श्रिंखला है कि केसीयस पढ़कर ने त्यार किया था अगला प्रस्ण देखे लांग नाइट श्रिंखला किसने चित्रिस किया A. बिनोद बिहारी मुकर जी, B. विवान सुंदरम, C. स्याम सुंदरदास, जी सभी लांग नाइट श्रिंखला विवान सुंदरम ने बनाया था अगला प्रस्ण देखे बर्था पे रोज और ड्रीम कलाकरती किसने चित्रिस किया अभिटा सिंग को यह जो संस्था है टकमड 28 इसके संस्था पक्सा 10 चोचेर मैंने सुरेश सर्मा अगला प्रस्ण देखे जैपुर के जंतर मंतर का चित्रांकन कौन से कलाकारद रहा हुआ है A. महेश सर्मा, B. सुरेश सर्मा, C. मोहन सर्मा, D. जैराम जैपुर के जंतर मंतर का चित्रांकन किया है मुहन सर्मा, अगला प्रस्ण देखे, कि इस इस्तूप के वेदिका अस्तंप पर चूला कोका और सुदस्ना यक्षी का चित्रण हुआ है A. सांची इस्तूप, B. कुशी, नगर इस्तूप, C. भरहुत इस्तूप, D. सार्नात इस्तूप, तो यह चूला कोका और सुदस्ना यक्षी का जो शित्रण है वो अंकन है वो भरहुत इस्तूप पर हुआ है अगला प्रस्न देखिए लौरिया नंदन गर स्तंब के शिर्स पर किस पसू का मूर्ति सिल्प रस्थापित है A. बैल, B. सिंग, C. वरिशेफ, D. अस्वे, तो लौरिया नंदन गर स्तंब के शिर्स पर सिंग सिल्षक बना है अगला प्रस्न और आखरी प्रस्न देखिए बहुत धर्म के महावी निश्क्रमण की घटना का संबंध है A. ग्रीत्याग, B. मृत्योक्राप्त, C. पाट साला त्याग, D. कोई नहीं तो महावी निश्क्रमण की घटना है कौतम गुद्ध से संबंधित जब उन्होंने अपने ग्रीत्याग किया था तो उस ग्रीत्याग को महावी निश्क्रमण कहा जाता है दोस्तों हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो उसे लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटी का बतन जरूर दबा ताकि आपको हमारी में अपने के तरन मेंती रहे नमस्कार